तो दल से पहले क्या है देश तो भारत माता की ऐसी नगरी में आप पहुंचे हैं जहां पंडित का बड़ा रोल होता है हरीदवार आत्मा से मिलन तो आज आप अपनी आत्मा से सत्य बोलेंगे कितना आपने काम किया विधान सवा में जो विकास काम हुए है उसको लेकर के आपने एक स्वस्त चर्चा यहां पर रखी है आप बताएं जरा इनकी कितनी बात में सच्चा ही है बहँती दुर्भाग्य की बात है जो 19 साल के विकास के बारे में इनोंने बताया उसमीई सब्सक्राइब हर गली के अंडर इनोंने बहुत अच्छी बात बताई कि हर गली के अंदर विकास हुए ऐसी धरम नगरी में बैठे हो कुछ तो धरम करो कुछ तो करम करो यही तो मैं बोलना चाहता हूँ कि आप इनके जो असली मुद्ध है अगर हम लोग नहीं उठाएंगे यह तो लोग फाइदा उठाते जाएंगे नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवल इंडिया का खास प्रोग्राम किस्सा कुर्सी का आज हम आप पहुंचे हैं हरिद्वार विदान सभा जहां से सत्तापक से मदन कौसिक जी यहां पर परदेश सद्यक्ष भी हैं और कॉंग्रेस से हैं जतिन हंडा जी आपको बहुत-बहुत स्वागत बीजेपी से हैं विकास तिवारी जी विकास तिवारी जी का बहुत- बहुत-बहुत स्वागत आज सवाल जो होंगे जनता के आपसे होंगे और आपके जवाब जो सीधा जनता को होंगे हम तो माध्यम हैं ऐसी नगरी में आप पहुंचे हैं जहां पंडित का बड़ा रोल होता है हरिदवार आत्मा से मिलन तो आज आप अपनी आत्मा से सत्य पूलेंगे कितना आपने काम किया चार साड़े चार सालों में आपने सिरफ मुख्यमंतरी बदले हैं या काम भी किया है उन काम की जर्फ और अपने जनता को दीजिए कि आपने कितने काम किये उसके बाद कमियों के उपर हम काम करेंगे तो आपका बहुत-बहुत सौगध है सब आप पहले अपनी उपलब्दियां कि नहीं मैं धन्यवाद करता हूँ नीजवर्ड इंडिया का जिनोंने इस डिबेट के माध्यम से जो इन पिछले लगभग पौने पांच परशों में जो इस विधान सबा में जो विकास काम हुए है उसको लेकर के आपने एक स्वस्थ चर्चा यहां पर रखी है मैं बताना चाहता हूँ कि 2002 का वो हरिद्वार जब माने मदन कौशिक जी पहली बार यहां विधायक बने थे और हमने वो हरिद्वार देखा जब यहां पीने के लिए पानी नहीं होता था सीवर मात्र सत्ता प्रतिशत थी और जो विद्दुत की लाइने थी वो भी मुझे लगता है कि कई मलीन बस्ते आइसे थी जहां खंबे नहीं थे इसके अलावा पानी की उपलबदता भी बहुत अच्छी नहीं थी कि लेकिन 2002 का वो हरिध्वार और आज 2021 का वो हरिध्वार जहां 87% सीवर है जहां सभी शत प्रतिशत कालोनियों में पानी की उपलब दता है जहां लगबक सभी कालोनियों में पक्की सडके हमने दी है और इसके अलावा जो बड़े काम ये तो देखे बिजली पानी सडक सीवर ये तो एक मूल भूत सुविदाया जो एक जनप्रदिन करता है लेकिन लीक से हट करके जो काम माने मदन कौशिक जी के प्रयासों से हुए हैं जिनमें बनारस के बाद हरिद्वार दूसरा ऐसा सहर है पूरे देश में जिसको अंडर ग्राउंड बिजली की सौगात मिली है यहां घर घर जो है रसोई गैस के कनेक्शन हमने प्रवाइट कराए हैं इसके अलावा शहर के सभी चौराहों का सौंदरी करण इसके अलावा शहर में कई पार्कों का सौंदरी करण शहर से लगता हु अधर बड़ा हाईवे नेशनल हाईवे जिसको काम नहीं आगे बढ़ पाया लेकिन माने मदन कौशिक जी के प्रयासों से उस हाईवे को कही ना करिया आज मुर्त रूप दिया गया है तो मैंने कहा हरिद्वार वह हरिद्वार और इसी हरिद्वार में हरिद्वार से अधर लिखी गई है जो आज हर गली हर महले हर कालोनी हर बस्ती में पढ़ी जा रही है और मैं कह सकता हूं कि 70 विद्वार में अगर आदर्श विद्वार विद्वार उससे अच्छूती नहीं है चलिए चलिए आपके आपके उपलब्दियां हमने सुन ली कॉंग्रेस से पुछ लेते कि इनकी उपलब्दियों में कितनी सच्छा है जतिन जी आप बताएं जरा इनकी कितनी बात में सच्छा ही है बहुत ही दुर्भाग्य की बात है जो 19 साल के विकास के बारे में इन्होंने बताया उसमें सबसे हर गली के इंदर इन्होंने बहुत अच्छी बात बताई कि हर गली के इंदर विकास हुआ वो विकास इस परकार का है कि हर गली में स्मेक बेचने का काम आज हो रहा है खुले करोना काल आया था तो मान्य मंत्री जी द्वारा घोषना की गई थी कि तीन महीने के अंदर हम हरिद्वार को एक मेडिकल कॉलिज देंगे लेक हॉस्पिटल बनाएंगे आज तक वह उस्पिटल का निर्मान कारे में एक इट नहीं रखी गई जिसमन अगर डिकम द्वारा भूमी भी दे दी गई है और उन्निस साल में इन्होंने ये बताएं कि इन्होंने एक भी हॉस्पिटल मेडिकल में या ह्रिद्वार को खोधने का काम तो इन्होंने किया सडक बनी और तीन महीने बाद द्वारा खुद बहा दिया क्योंकि कोई व्यवस्ता नहीं थी, कोई प्लान नहीं बनाया, बिना प्लान के सड़क बनाने के बार, उसे खोट करके, शीवर लाइन डाल दी, फिर बनी, और फिर पानी की लाइन डाल दी, इस प्रकार तो बंदर बाट हुई है, हमारे द्वार के अंदर और इस से जारा रहो भी और देखते हैं चलिए चलिए कॉंग्रेस ने अपने बात रखी आप मैं आम आदमी पार्टी मैडम बहुत-बहुत स्वागत है आपका और बड़ी कॉंफिडेंट भी लग रही हैं आम आदमी के वादों से आप बिजली फ्र दिली के एक ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने कहा है कि मुझे तब वोट देना अगर मैंने काम किया है अगर मैंने काम नहीं किया तो मुझे लगता है कि पूरे भारत में एक इकलौते वह मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने ये बात कही है और वोट उन्होंने काम पर मांग आपने कहा कि अर्विन जी जो बोलते हैं जो उन्होंने बिल्कुल यूनिक बात कही कि मुझे वोट मत दीजिएगा मैडम मेरा प्रशन सबसे पहले आप से ही है वो बड़ी यूनिक ही बात करते हैं क्रोना काल में रोज यूनिक बात करते थे रोज टीवी पर आके सुबह एक ब्रह्म भलाते थे कि भीया मेरे पास ऑक्सिजन नहीं है मुझे सेंट्रल गॉवर्मेंट सपोर्ट नहीं कर रही है तब वो लाचार क्यों जाते हैं तब वो उनकी लाचारी ऐसे क्यों दिखती है कि आज तो मैंने वादा करते मुझे वोट मत देना तुमने मुझे वोट मैं यह करना चाहता था मुझे सेंट्रल ने सपोर्ट नहीं किया जब और चानक से उक्सिजन भी उपलब दो जाती है तो डिली मॉडल मैं उत्राखंट पर वापस आना चाहूंगा जो डिली मॉडल की आप बात कर रहे हैं दिली की जंता से पूछेंगे तो शायद आपके आपका तीन सो यूनिट बिजली फ्री देंगे, नौकरियां देंगे, हर जगे एकी चीज, एकी समस्या, हर किसी की अस्तिती अलग-अलग है, आम आदमी से मेरा पहला है, आप लोग मेरी बात से, अगर सहमत हो तो मुझे हर जगे की भगलिक अस्तिती अलग-अलग है, बीजे हाँ जी, यहाँ पानी आज भी आपके सर से उपर भड़ता है, क्या बीज सालों में इसको नहीं ठीक कर पाए, आप पे खतम करता हूँ, कॉंग्रेस, पिछले पान सालों में आप भी रहे, भराओ बीज साल से है, क्या आप जनता को बेवकू बनने का काम ही चलता रहेगा, कि आज इनकी सरकार है, तो यह जिम्मेदार है, जब आप थे तो क्या पानी नहीं था? तो यह मेरे सवाल जो आप सब से हैं, आप लोग जनता को भरमाने वाले जो काम करते हो, आरोओ परते आरोओ यह वो सो आपने का हॉस्पिटल नहीं है, मैं उनके हॉस्पिटल की उपल नहीं है, मैं थीर्णानी है, तो यह जनता की सप्प़ूड से चलते हैं, वो सिरफ जनता के सपोर्ट से चलते हैं, तो इस तरह की उपलब्दिया आपकी क्यूं नहीं है, सबसे बहले में कांग्रेस से, आप सिरफ दूसरे भी ठीक राफ होडने काम करते हो, आपकी उपलब है वहां दोनों जगह पंपिंग सेट दोरा पानी की सुविजाओ पानी को निकासी का काम किया गया रहा और उस समय में वह काफी तक कारगर भी साबित हुई लेकिन जब मुख्यमंतीजी का करेकाल चेंज हुआ उसके बाद यहां पर समस्या आई कि उस पंपिंग सेट को चला गया और हाइवे के कारियो को भी कॉंग्रेस के टाइम में ही फुरू किया गया था मैडिकल के नाम पर जवा नहीं है वैसे जी मैं आप पे आता हूँ आप इतने सारे क्योंकि आप सत्तापक्ष हो इनकी जिम्हधारी इस टैमप Wanna जो भी है आज यह सिरफ बातों को बोल सकते हैं हमने घोशनाइं किए यह किया था आप तो घोशनाइं कर रहे हैं हो आप तो मुख्रमंठी पर संब्भ संब्द रिए अच्छी अच्छा लेकर कि लिहीं कि हैं रिधुर्ण पर चाहता हूं कि हरिद्वार टुदर्पूर्फूर और पितरुरगर तीन medical college हमको मिले जिन पर काम बहुत पूंघ चलब हराओ की बात कहीं आप और बोट पहले जलबरा होता था और यह भी जानकारी देना चाहता हूं कि हड़ी दूसरी बात चंदरा चारे-चौकपर अभी रिसेंट ली दो मेहीं पहले जो काम खत्म हुआ एक बड़ी योजना के तहत मानी है मंत्री मदन कोशिक जी के माध्यम से और मैं प्रामाणिकता और चुनोती के साथ कहना चाहता हूं कि इस वर्ष किसी न तो दुकान में पानी भरा ना किसी का नुकसान हुआ और ठीक है बड़ी वेव से अगर बार है तो सवाल 63 साल वालों सो भी होने दूसरा जैसा मेडिकल फैसिलिटी के आपने बात कही है तो मैंने कहा कि हरिद्वार में मेडिकल कॉलेज प्रस्तावित है सड़क हो गया गैस देंकि मूलबू सुविदा यही होते लेकिन और सबसे बड़ी चीज यह सब काम होने के पर है हमारे मोदी जी की साज के सिवा के 20 साल पूरे हुए कल परसो और उन पर एक भी सारविनी जीओन में कोई भष्टा चार का रोप नहीं लगा सकता है जबकि सोनिया जी राहूल जी दोनों जवानत पर है तो मैं कहना चाहता हूं एक शसक नित्वत हमारे पास है माने मो आद्मी पार्टी आप तो मतल है आपकी बात करते हैं आप की बात करते हैं इसलिए साथ आप लोगो ने ऐसा नाम चुना हो को सटाएम पर पर क्या आम आदमी पार्टी आम जनता के बाते विश्वास नौकरी एक लाख नौकरी दिल्ली में 7-6 साल 7 साल में आप लोगों ने कितनी नौकरियां दी यहां एक लाग नौकरियों का आपने वादा कर दिये यह जंता खड़ी है युवा खड़ी है यहां पर हरिद्वार विधान सभा को लेकर जो डिवेट हुई थी मैं हरिद्वार विधान सभा पे ही आऊंगी और सबसे बड़ी बात यह है कि वहां पर हमारे पास पूरे अधि गिनवाद हैं अपने कौन से अठारा काम कर दिये हैं इस यहां पर उनके रहते वे दो तो अर्द कुम्ब हो चुके और एक कुम्ब हो चुका है जितना पैसा इन कुम्ब में आता है उसमें तो यह स्मार्ट सिटी बन जाना चाहिए था सड़के ऐसी जाने थी चकाचक ज़ कि एक तरफ कहा है विकास भाई ने की यहां पर ब्रेस्टाचार का रोप नहीं है तो बताइए ना पुस्तकाले गोटाला तो अभी तक चल रहा है कहां गए वो पुस्तकाले ग्यारा मारा पुस्तकाले यहां पर खुले थे लेकिन आज एक भी पुस्तकाले धरातल पे नही इनके मंत्री लोग फसेव हैं उन्होंने खुद उसका योजना का फायदा उठाया है और आज आप बात करते हैं कि हरिद्वार की हरिद्वार एक धर्म नगरी है और हरिद्वार में बताती हूं कि जगा जगा हर गली में जो है इसमें कारोबार दिया हुआ है और एक दूसरी में छुड़वा लेते हैं यह हमारे लिए बड़ी दुखत बात है हम महिलाओं के लिए कि हम उस रोड से गुजर नहीं सकते हैं क्योंकि उनको भी उसी नजर से देखा जाता है कोई अपनी परिवार को लेके निजा सकता यह धर्म नगरी के वो हैं और बात करते हैं कि यहा पर विकास आप देखिए ना जहां सड़कों की बात चलती है तो वह रास्ट्य रास्ट्य मार्ग है वह केंदर के आधीन आता है आप यहां पर 18 साल के जो विकास है उनके काम करवाई हैं कि 18 साल में क्या विकास हो आई यहां पर यहां पर हर गली हर आज हम बारूत के धेर बैठे में जिस तरह से खुदाई हुए और तीनों गैस लाइन आपकी पानी की लाइन आपकी बिजली की लाइन एक साथ चल रही है नीचे कहीं पर भी कभी भी ब्लास्ट हो सकता है क्योंकि हरिद्वार शहर एक बारूत के देर पर बैठा हुआ हरिद्वार शहर एक और वहां पर 5,000 रुपे बेरोजगारों को नहीं दे रहे और उतरा खंड में बड़े बड़े कर रहे हैं जब आप वहां पर 388 नौकरी कुल दे सकते हो और 5,000 रुपे आप महिने के कहां से दोगे जब आप अपनी दिल्ली की सरकार में वहां पर आपकी सरकार है दित्ये पारी चल रही है और उसके भी दो वर्ष पुरे महुंभ इस तो रहे हैं उसमें क्या हो रहा है दूसरा सवाल भाजपस से भी रोजगार के नाम पर माच्र ऑजن एग्जानसी की रिपोर्ट यह परसेंट रोजगार दिया गया और अब यह नौकरी के नाम पर फार्म निकाल रहे हैं जनवरी में आचार जहीता लग जाएगी बच्चों के एक्जाम कब होंगे और उनकी भरतिया कब होगी इन से सवाल है बेलकुल इनका आम आदमी पार्टी से और बीजेपी से दोनों से स सालत यहां के सकूल ethic और डिल्ली से सकूल की विशाल की शाल देता है देश में उसके स्कूल की चर्चा आएं और दूसरी बात यह है कि मॉहल hydrogen minus उनका सवाल रोजगार के उपर है महला क्लिनिक के उपर है पोछे समक पूछे इक डिली कौन लेक distingu किया आप तो आप से सवाल वहां से भी कुछे जाएंगे आप पे और कुछ है क्या है हरीदवार में क्या किया आप ने आप पे जो कुछ है रोल मॉडल आपका दिल्ली है ना तो आप दिल्ली पे दिल्ली की बात आप करेंगे सवाल अगर वहां से लेंगे ताब बूल रहें आप से हरी दुवार की बात करें जी बात करिए कि डिवेट हर या उत्रा खंड को लेके थी लेकिन दिली में हमारा लगातार चल रहा है और ऐसे बोलने वाले कि किसी बिना सबूतों के आधार पर कोई भी किसी बी इलजाम यह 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 पेपर दे में इनको दिखाएं वो पेपर है ना दूसरी बात यह है कि यह तो 20 सालों में इनकी कॉंग्रेस की सरकार रही है और लगातार 70 सालों में इन्होंने कॉंग्रेस ने राज किया है और मिलके बंदर बाट करी है तो उसकी बात इन्होंने नहीं करी इन्होंने सवाल किया है सिर्फ आम आदमी पार्टी से जो कि यहां पर नहीं है इन्हों ने तो उत्राखन में भी राज किया है तो जब इन्हों ने नहीं किया यह जंता है राज किया इन लोगों ने यह तो जंता है इनके सवाल तो कड़वे ही होंगे आप इनसे अपेक्चा ना करें इनका द भी यह लोग सत्ता में आएं तो आप से नजर मिलाने में इनको लगे कि यह तो वादा मैंने किया था इनसे यह पूरा नहीं हुआ आम आदमी पार्टी आप पठका लगाए बैठे हो तो आम आदमी पार्टी के फेवर में बात करोगे है ना चलिए बीजेपी से पहले मैं बी दोस्पंड हो जाएंगी ती क्या है यह देखिए अभी लगभग पिछले देड़ वर्सों से हम केवल इस प्रदेश की बात देंगे पूरे देश में जो कोवीट के कारण यह सारे प्रोसेस डिले हुए और मैं बढ़ा ही दूँगा आपने युवा मुक्यमंत्री मानिय प पूरे दस्वा साल हमको भी है तो कंपरेटिवली जब हम इसको देखेंगे तो कहीना कहीं जो बढ़ता हुआ लोगों का आशिरवाद है वो यही दिखाता है कि कहीना के लोग बीजेपी से संतुष्ट और मैं बात कुनों हरिद्वार की जैसा इन्होंने कहा 20 साल में क्या आप देखेंगे कि कोई व्यक्ति अगर लगातार पहली बार दूसरी बार तीसरी बार चोथी बार और चार बार अगर वो चुनाओ जीता है तो कहीना के जनता में एक स्विकारता उसकी बनती है और यही कारण है कि बढ़ता हुआ आशिरवाद 2002 में मतन कौशिक जी को कुल पड़े मतोगा 42 2012 में कुल पड़े मतोगा 52 और 2017 में कुल पड़े मतोगा 16 तो हर वो तो मोधीजी मौति जी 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 का जिए ऑग मरूडेर मेण जो ग्राव आपको बढ़ा मोधी जी का विदान सभा को 70 की 70 विदान सभा में एक आधर्स विदान सभा बनाने का काम किया दूसरा जैसा आपने रोजगार को लेकर करके जो सवाल पूछे मैंने कहा है कि मैं प्रमाणिकता और चुनौती के साथ कहना चाहता हूं कि इनके 10 सालों के आखड़े और हमारे इन 9 सालों के सब्सक्राइधे मैं आप आप पे आप कि बात करते हैं आप इन पर आरो Chris लकाते हैं todd आपके पेंड़िंग काम कि ना दीजिए जो इनोने और पूरे करने थे या इन्होंने आपके काम को रोग दिया हो वो गिना दीजिए जनता को कुछ तो क्लेरेटी मिले कि आप लोगे अंदर खाने चल क्या रहा है यह हमारी उपलब्दियों में सबसे बड़ी उपलब्दी जो हमने पूरे उट्राखंड के लिए दी है वो है उट्राखंड में सिड्कुल का गठन सिड्कुल जिस दिन आया था उस दिन उट्राखंड के 70% रोज़गार खुले थे लाइबरी कांड में हाई कोड का वाज़ेस आ हमारे हैं दो बार सहरी विकास मंत्री बने सन 2010 में नई चैक भी भीड़ी ऑस अब लेगार गांग कर mars से दिन के दिन और उसके बार उन्हीं कहा किया कौल बढर को क्जाने काम किया ये सहरी विकाश मन्ती अगर इस ततारे सहर को जानने का काम करेंगे पई दोठी से समक्षमाणे जाते हैं मुक्हॹ मंतरी के हैं तो अब तो देख्ष भी है चली जनता से सवाल लेते हैं जी जी आप बताएं आप बहुत देर से आथ उटा रहे हैं जी बताएं मेरे बीजीबी से तीन प्रस्टन है पहला जैसे विकाज तिवारी जी ने कहा कि अब बश्टाचार मुख था हमारी पार्टी रही है अभी कुम टेस्टिंग हुटाला हुआ था उसकी अभी तक जाच चली रही है कोई गृपतारी अभी तक नहीं हुए कोई बड़ी गृपत में आपकी सरकार है फिर भी उत्रखंड की परी संपतिया आप तक क्यूंड armas आप था कि इनोलि की इनNowीश सालों में मन्तरी जी मानिविधायक जी दो बार्पावार्ण मंत्य और व३र्व शिक्ष्यarm प्रशन आपने कोई गोटाला नहीं हुआ इनके दुनिया बर के प्रशन आपने सुन लिए यह इनका दर्द जो है ना इसको आप थोड़ा सा छोटा-छोटा करके बताईएगा कुछ विशे जो सब जूडियोश होते हैं जैसे आपने वीर चंसिंगर वाली परेटन स्वरोजगार योजना की बात कहीं वह विशे मानिया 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 हाई कोट में हैं और हाई कोट मे केवल एक चर्शा में रहने के लिए अकबार की सुर्ख्या बनने के लिए कॉंग्रेस के लोग यह सारी चीज़े कराते हैं दूसरा जैसा सती जी ने कहा कि परी संपत्यों के बाद तुम मैं इनको बदाहे देना चाहता हूं कि इनोंने बात कही और शायद इनकी जानकारी यह दूरी है माने योगी जी के उत्तरप्रदेश में आने के बाद और त्रिवेन जी जब बने तो पूरा एक सहयूक इनकी टीम बैठी और उसी का प्रेणाम है कि आज जो यह अपना डाम को यह अपना जो यूपी का गेस्ट था वो हमको मिला और उत्राखंड का नया बन है तो इस तरह की चीज़े परिश्यत्यों मुझे लगता है लगवा लगवा 80% बटवारा हो चुगा है और शायद इनको जानकारी नहीं है यह चीज़े पहले कभी थी लेकिन मुझे लगता है कि योगी जी के उत्तरपदेश में आने कब इन सब चीजों को कही ना कहीं वि जी की बढ़ती लोग प्रियाता से घबराकर एक आरोप लगाना चाहते हैं ताकि अगले दिन सुर्खी बने केवल सुर्ख्यों के अधार पर यह चुनाओ जीतने वाले नहीं है जनता का आश्रवाद पाने वाले इस काम के लिए इन जनता के बीच जाना पड़ेगा आज बूत बूत पर वाड़ वाड़ में हमाना नेटवर्क है इसलिए हैं कि हम लोगों के काम करते हैं हम लोग का आश्रवाद लेते हैं कॉंगोरेस यहां आजम आद्मी पारटी आज चुनाव में तो लोगों के बीच जा रहे हैं लोग के पास वादे करना है लेकिन हम पाथ स साल होता है आगरी साल होता है उसमें यह विग्टिया निकालते हैं वेकंसी निकालते हैं कॉंग्रेस हो चाहे भाजपाओ पिछली साल पिछली बार की जो अरिसराव सरकार्ति उन्होंने युवाओ को का गया आप बगरी पालन करिये जाकर में सी पड़े हुए युवाओ को का उस्टेम 4,000 वेकंसी नो ने निकाली वह भी लास्ट यह निकाली उसके एक्जाम होए भी यह नहीं हुए और दूसरी बात यह है कि भाजपा ने बीसी टेम कलेक्टर तक की वेकंसी निकाली जो पहले की वेकंसी भी नहीं निकाल रहे थे PCS की और lower PCS की और समिक्ष्य अधिगरी यह सब वेकंसी लास्ट यह निकाल लें उनके एक्जाम होंगे भी यह नहीं चलिए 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 एक सवाल एक सवाल बड़ा संबेदन सील समाल है और इसमें कोई की यह हो गई जैसे बूद बूद पर हमारे कारे इंटर पर लगा है जबकि कोई इंजीनियर अगर बनता है तो उसको पहले प्री निकालना पड़ता है में एकजाम निकालना पड़ते हैं आप जाके नौकरी पे लगता और प्रेम दागरवाल जी घ्ठाइ बड़ा आरोप कॉंग्रेस से भी बड़ा आरोप बकरी पालन बकरियां बोलती नहीं है बोलेंगी तो हलाल कर दी जाएंगी जटका कर दी जाएंगी है ना इसलिए बकरी पालन का संदेश जी आप बताएं बकरी पालन का जैसे मेरे भाई ने बोला तो उसके बारे में पड़ा करें बक्री पालन जिनों ने किया रहा हो ने रोजगार में उसमें उरद्धी ही हुई है उसमें कोई नुकसान नहीं हुआ किसी को इसमें कहने की बात है कि बक्री पालन एक छोटा कारी है बक्री पालन के कार्य करने वाले आज की समय में उत्राखंड में आप उपर पहड़ों में देखें कितना अच्छा रोजगार चल रहा है बक्री पालन का चलिए मैं आपको जवाब देता हूँ इसका बक्री पालन का ज करोना टाइम पे लोगवापस आए बक्री पालन करा मुर्गा पालन करा आपने कभी बात करी पाढ़ वालों से? कभी बात करी है अपने पाढ़ वालों से की उन बक्री हुआ क्या हुआ उन मुरुगों का क्या हुआ? कि जैसा मैं आपको पहले बता है मैं हरिद्वार विधान सवा से आपको उत्राखंड के पूरे उससे लेना देना ही नहीं है अपको पता है क्या हुआ और यह नहीं और फॉर्म निकाले गए ते और यह भी हुआ था वह था कि उनको मिलेगा बक्री पालन मचली अ काफिसारी वो निकाली गए थी कि उनमें सबको रौजगार मिलेगा और लेकिन उसमें हुआ कुछ नी ना हुआ कुछ नी आप मैं बता दूँ आप जंता को मैं जवाब दे दूँ मैंने गाउं में खुद एक बैठक करी मैंने वर्चुल बैठक करी उसमें हुआ कि भाई साब बड़ा अच्छा धंदा चला है मुर्गियां जो हैं पंदरा सो दिख रही हैं क्योंकि दिल्ली से जब आप लोगों ने खदेर दिये गए थे लोग तो अपने गाउं वापस आये थे आप लोगों के योजनाओं में कहीं हो गाउं वाले आज भी फिट नहीं हुए तो उन्होंने पहले तो जो पैसे थे उनकी मुर्गियां खरी थी मुर् को खा रहे हैं तो मनला ना सुबूत रहा ना नौकरी रही यह सब हो रहा है तो आप अपने पाड़ों की तरफ उत्रगंड की राजनिती ना जो आप प्लेंस में करते हैं सबी लोग जो उत्रगंड की हरिदवार देरादून रिशी केश उत्रगंड ये नहीं है सब्सक्राइड ये ये मेरे दोस्त जो आप समय स सवाल न तुम लोगों से चाहिए और कौन हैlica ता इसले इसले निकालते हाँ या रोजगार के नाम पर आप यह कहांगे की पार्टी वाली बात कर दी, कॉंग्रेस के परवक्ता हैं यहाँ पर बैटे वो जवाब नहीं दे पारे, इतने सिक्सक रखे गए, इतने सिविल इंजिनिर रखे गए, सब रखे गए, सूचना के अधिकार में आपको सारी जानकरी मिल जाएगी, मेरे कॉंग्रेस के परवक्त यह है जनता जिसका दर्ण नहीं, मैं बता देता हूँ, मेरे गर में तीन छोटे बैन भाई हैं, तीनों PCS है, ठीक है, वेकेंसी निकल टी थी, इसलिए वो PCS बने है, आज की डेट में PCS की वेकेंसी इन्होंने आब निकाली, यानि कि परसासनी कदिगारियों के इन्हें ज करना चाहूंगा, पहले तो आपसे पूछना चाहूंगा कि जैसे आप बता रहे हैं कि खेराम आदी पाट्डी तो हम भी देख रहे हैं हरिद्वार में, वागी कॉंग्रेस और BJP को तो पिछले 20 साल से देखते आ रहे हैं, एक बारी इनकी और एक बारी इनकी, हाना, मैं आ करता हूं, हरी दवार की बात करता हूं, माननिये हिकास बीजाजी बैठे वे हैं, इनकी गली में, होटलों के सामने कुंब की सड़के बिछा दी गई, महांके शिविला नहीं डली है, आप चलिए, भी सर्वे करिये हैं, वहां पर क्यों नी डली है, कहां गया हो, कुंब कुछ लोगों को फ्री फ्री चाहिए मेडम फ्री चाहिए एक मताएं आप सवाल उठाथी हैं आप ने का नशा बिजली फ्री पानी फ्री 5,000 रुपे आप और देंगे सास्थ में तो ये पांच जब आप इतनी फ्री के आदर डाल देंगे आप ने भी राशन फ्री तो आपने काम करने की उप्षीत जाब में तो जो इस्ती होगा है। कि न तो सत्त्र पर्सेंट बड़ा उसका विश्य है कि सत्तर पर्सेंट लोगों कि लोगों ने कहा कि विजली पानी नहीं हमें रोजगार चाहिए। यही कारण है कि फिर उसमें वर्क किया गया किस तरह से हम वेकेंसी निकाल सकते हैं और कैसे हम लिवाओं को रोजगार यहां पर संसाधन बहुत है जिसका फायदा बहार वाले उठाते हैं हमारे पहाडों में होती है एक जड़ होती है जिसे बोलते है किंगोड ऐसे करके जड सब्सक्राइब तो उसके जड़ में बना सकते हैं इतनी जड़ी बुट्या मैडम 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 कीड़ा जड़ी कीड़ा आप गूगल करिए किड़ा जडिए तब तो मैडम आप ते बिल्कूल पता होलू कि किन गोड और कीड़ा जड़ी सब अलग अलग परकार की होंदी ठीक है तब इमें गड़ा जिंचे पूछणू तुम ते कि तुम टीरी बिटेन है इले पूछणू किन गोड और अगर जब फिरीक आदत डालन थोडी दूलाजों कि ऑने हम से जड़ीबूटी उने जडवी कंहा हुआ है संसादनोंकिती कंहा हेनी थे थे आप तब साथ जनता हमारा हमारा हुँ खीचली जब सबसे मौका मिली एक बर इंदा यह चला आप वन्टु वन मेरूँ आपको वेगी आप यह बता च्छह मैंने वागर आपने एक लाक नौकरी नी दी नी पहली चीज तक तो तुम बोल दा कि हमारी सरकार अधूरी छह हम पुलिस की पावर नीचे मिन्स पावर नीचे यह नीचे वो नीचे घडवाली में लेके उमें कन्वर्शेशन को पूरा ठीक है आप बताया पीरी गडवाल से हैं आप इतना बताईए कि जब यहां पूरा नीज कर पाऊ कि आप बुलेंगे मैं उत्रहकण का सीम बंजा तो यहां प तुर्वर्ट है लिसक्राइब फ्रेции प उत्रद से लकीजटार है तो किम पर उनके पद पर उनके उनकी क्यों पर कोश्चन है हाँ जी आप बताएं कितनी बात से सहमत है आप इनकी देखिए क्या है कि जब जिसको कुछ पूरा नहीं करना तो वह कुछ भी अनौंस कर दे आप इनके नेता जिस प्रदेश में जाते इनकी चार क्लिपिंग आई इनके जो मुख्य मंत्रिय हैं उन्हो वह दूसरी चीज है अचा एक बाद की खुशी है कि आम आद भी पार्टी आज चुकि है उत्राखंड में कहीं ने कहीं कॉंग्रेस की वोट कटेंगे यह कॉंग्रेस की बीटीम है जनता जानती है कि यह राज्य देखिए अटल जी ने राज्य बनाया है मोधी जी इसको क्या आजनती लिए दृशान लुने वाला भई सब आम आदमी पाटी जिन मुद्दो पर चुनाव लड़ी है वो मुद्दे हरिद्वार के उत्राखंड की में कहीं भी नहीं रहते क्योंकि यह के वल्टी की राहिंदितिके लिए बता रहे हैं हरिद्वार उत्राखंड और सब्धियस्थ हाई-थ connection है इन लोगों का आपको क्रेंना है इनका केणना है और हमारे विचार सब एक जैसे हो जाएंगे ऐने हां जी इनका बाह सबका प्रश्ण हाजी जनता है लोग जनता हैं कि सरकारी फैसिलीटी मिले आज आप मेरे साथ सरकारी श्पटाल जाएंगे न तो पंगों की डंडिया लटकी हैं पंखडिया नहीं है क्या गरी जंता ने इस लिए बोट करा था एक बार जाके विजिट नहीं किया यह खमी है तो उसमें क्या है एक बड़ सुनू चलिए आपके सवाल शिकायत मैं तो दूर नहीं कर पाऊंगा आपकी मैं तो आपका सुनू मैं तो पत्रकार का धरम पत्रकार का धरम पंडित वाला है हमारा जो है ना आज भी जो आप लिपोर्ट लगए होगे ना प्रसक्राप लिए कि स होते हैं अधिक तर होते होती हैं जो परवेट ऑस्पिटल हो वह बहुत अच्छी क्वालिटी की होती है और यह इस तरह की दवाई देते हैं महां से कोई ठीक होता ही नहीं है अरे यार यार यह तो बड़ा आप उत्रा आप उत्राखंड की बात कर रहे हम आपको पासा ऐसे पता ही होगा कि हमारा उत्राखंड राजी पांच राज्यों को आप जानकारी में और दुरस्त कर दूं यह लोगों को क्या आप लोगों ने पुरी जानकारी आप लोग नहीं देते सिर्ब अपने पोस्टर बैनर लगाते हो जब बिजली का डैम बना तो आपने नहीं बताया की इस बताने की जिम्मेदारी किस की है मैं नौकरिया दूंगा पर कहां से दूंगा नहीं पता तुम नहीं पता पर उनको भी नहीं कि हमारे पर शेयर क्या है अरे भाइया जब यह सब कुछ बांट दो के फ्री में आप भी खोश्णाइं करिए तुम दो कि तुम तीन सो मैं साडे तीन सो तुम ऐसे नहीं तो मैं डेनी से मनवाओंगा डेनिस से मनवाओं गाहना कुछ ऐसे में ने शाद भोल दिया है तो समझ झाना आप आप सब्सक्राइब करने अभी पिछले कुछ दिनों से हमारे वरिष्ट पत्रकार साली नहीं हैं उनकी संपत्ति का विवर्ण उन्होंने दिया है अगर उनमें कहीं भी आरोप गलत पाए जाते तो उनके खिलाफ अभी तक वो मानानी का मुकर्दमा या कोट में ले जाना या थाने में उनके खिलाफ कोई मुकर्दमा दर्श करवा दिया था लेकिन अभी तक उन्होंने करव यहां यहां आदमी बोलता है कि यहां सची बोलने आता है घाट पे जाता है सच बोलता है बोलता है यार कुछ नहीं रखा इस दुनिया में बेकार की वह है अब थोड़ी देर दूर निकलता है उसके होता है हाँ बता क्या काम है ठीक है ना तो यह नगरी थोड़ा सा अलग है आप मुझे ये बताईए हमारे उत्तर परदेश के मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाद उत्तरा खंड के हैं अच्छा कारे करे हैं परले मन से बताईएगा उत्तर परदेश के अंदर जिस परकार की राजनीति हो रही है जाती को ले करके वो बहुत निमनिसतर पे आगई है पहले तो ये इनका राजनीति– उन्होंने इतना कंट्रॉल कि आपको कही नज़र निया है पर आपकी जानकरी में लखनौव में किस तरह नाम पर रोका जाता था तेस्टिंग तक अलाओ नहीं थी अगर टेस्टिंग करवाने किसी को एडमिट करवाने तो उसके लिए कोई भी संस्तान होती है उसको यह यह जो है न यह ने ने यह जनता को मन भरमाईए ऐसा कुछ नहीं बड़े न्यूस चैनल वे बगायदा इसकी इसके दिखाए चलिए आपसे आपसे फाइनल फाइनल में आपसे पूचता हूँ जिम्मेदारियां सारी आपकी बंती है आज की अगर इन्होंने कुछ गलत किया है तो भी जिम्मेदारी सही करने की आपकी यह जो वादे कर रहे हैं जनता तक सही पचाने की जिम्मेदारी आपकी आप अपनी जिम्मेदारियां निभाओगे या आप भी एक और नया वादा करके आगे बढ़ जाओगे देखिए हमने जो तो मुझे लगता है दुनिया का सब्सेवड़ा वेक्षिनेशन अभियान माने मोदी जी के नेत्रत में भारत में सफल हुआ है अपी तो हमने रिकॉर्ड पर यही कारण है कि कोविट पर हमने कंट्रोल भी किया और उत्तरमदेश की आपने बात कही है तो मुझे घर्व से मैं सब्सक्री आप शर्व हुआ है बिलकूल बिलकुल आपकी बात से सहमत भी हूँ अर्छ बात पर उन्होंने काम भी किया है में आहम आदमी पार्टी से आपके संजे सिंग्जी विकरू कांट उठा देते हैं तार जिसमें पुलीस वाले मरे थे आठ्नो उसके समर्थन में च मैं सबसे पूछता हूं अगर एक परिवार में क्रिमनल है और उसका सपोर्ट देने वाले उसके परिवार वाले उसको सपोर्ट करते तो क्या वो क्रिमनल नहीं है जो क्राइम करने वाला है वो तो क्रिमनल है और क्रिमनल कहा जाएगा लेकिन उसके क्राइम जब तक वो नहीं कि आप लोग जनता को जो बताते हैं कि यह क्रिमनल है यह क्रिवार को छोड़ दो अरे भाईया जो क्राइम का साथ देगा तो क्रिमनली कहलाएगा घर से क्राइम उठा है हाजी हाजी अपने अरिद्वार की बात करता हुँ सुभेरी मेरे हिंदूस्तान का एकबार उठाया तो उसमें क्या देखता हूं कि नगन निगम हमारा यहां कॉंग्रेस का है और जिस वाड में यह काम हो रहा है वहां पर जो भीजएपी का पढ़सद है तो दोनों है अब अ नगन निगम की पढ़ची काटे जा रही है जो विचारे ओटो रिक्सा वाले जो मैनस से कमारे उनकी डबल पढ़ची एक तो नगन निगम 10 रुपी के लेता है और दूसरा नगन निगम 40 रुपी के लेता है आप सुभेर का बार देखोगे तो उसमें मैंने साब कहते हैं कि इसमें लिखा वाया है एकबार में कि इसको हमें एक अफ्ते गंदर सुदा रहेंगे यावेद है बतावो अवे दंदर किसके उसमें हो रहा है विकास भाईया ने भी कहा हमारे भाईया है अधरनी है हमारे लिए बहुत ज़्यदा ऐसी बात भी नहीं है यह योगी जी की य देल के अंदर मरवा दिया और उसके बावजूद भी आजे मिस्राने सीखों को माजी रहन दिया मेरा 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 आप लोगों से यही तो बात है यही तो मैं बोलना चाहता हूं कि आप इनके असली मुद्ध है ना अगर हम लोग नहीं उठाएंगे इन लोग ये तो लोग फ लखीमपूर को लेकर के कॉंग्रेस आम आदमी पार्टी जितने भी बाजपा विरोधी देल उन सब में वहां जाने की होड लगी है वो वीडियो अपने वायर कलते हैं मैं उनसे यह पूछना चाहता हूं कि अभी जम्मू कश्मीर में भी हमारे कुछ दिनों से जानका रही है इस पर जांच बिठाई गई है मानने मेर सहीवा द्वारा और इसमें आरोप जो लग रहे हैं वहां के पारसत के ओपर लग रहे हैं जो वहां का बीजेपी से संब्सक्तित पारसत है कि उसने अपनी परची अलग से चल रही है उसके जांच चल और जिसको रिपोर्ट कार्ड हम बोलें तो आप क्या समझते हैं इसमें बीजेपी पास होती है ये फेल होती है जरा जोड से बता दीजे मुझे पास में पास में एक आवाज आई पास में ये जरे एक पर जोड से आवाज लगा दीजी चलिए आएम आदमी पार्टी वादे वादों के साथ जीना चाहोगे जै जै कार्यों का जै नोचाहीं करो आपनी आत्मा से मिलन तो आज आप अपनी आत्मा से सत्य बोलेंगे कितना आपने काम किया बिधान सवा में जो विकास काम हुए है उसको लेकर के आपने एक स्वस्थ चर्चा यहां पर रखी है आप बताएं जरा इनकी कितनी बात में सचा ही है बहुती दुर्भाग्य की बात है जो 19 सारी के विकास के बारे में इन्होंने बताया हर गली के अंदर इन्होंने बहुत अच्छी बात बताई कि हर गली के अंदर विकास हुआ ऐसी धरम नगरी में बैठे हो कुछ तो धरम करो कुछ तो करम करो यही तो मैं बोलना चाहता हूं कि आप इनके जो असली मुद्ध है ना अगर हम लोग नहीं उठाएंगे इन लोग यह तो लोग फाइदा उठाते जाएंगे